वेल्कम टुश्टों डिक्टिसन अगर आप चाहें पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अब बेल आइकन जिरूर दबाएं डिक्टिसन पांच सेकेंड बात सुरू होगा नागरिता संसोधन कानून को लेकर आमजनता तक अपनी बात पहुचाने के लिए भाजपाने एक अभियान शुरू करने का जो फैसला किया वहदेर से उठाया गया कदम ही दिखता है इस अभियान के तहत अगले दस दिनों में तीन करोण परिवारों से मिलकर नागरिक्ता संसोधन कानून के बारे में बताया जाएगा और साथ ही जगह जगह प्रेस कानफरेंस भी की जाएगी कायदे से यह काम तो अब तक हो जाना चाहिए था पार्टी के साथ मोधी सरकार को भी आमजनता से संपर्क समवाद की जरूरत तभी समझ लेनी चाहिए थी जब सुपरीम कोट ने कहा था कि नागरिक्ता कानून पर व्यापक प्रचार प्रसार की दरकार है समझना कठिन है की नागरिक्ता कानून पर विपक्ष के तीखे विरोध के बाद भी सत्तापक्ष यह क्यूं नहीं भाप सका की उसे आमजनता के बीच भी वैसी ही सक्रियता दिखाने की जरूरत है जैसी उसने नागरिक्ता संसोधन विधेयक को आगे बढ़ाते वक्त संसद में दिखाई लगता है कि उसने इस विधेयक पर संसद की मुहर लगते ही यह मान लिया कि अब इस मसले पर कुछ कहने बताने और खास कर विरोध कर रहे लोगों से बात करने की जरूरत नहीं यह मानने के अच्छे भले कारण हैं कि सत्तापक्ष यह भी नहीं समझ सकाह की नागरिक्ता संसोधन विधेयक के साथ प्रस्तावित एन आरसी को लेकर जनता की बीच किस तरह भ्रम फैला कर उसे गुमराह करने के साथ उकसाया भी जा रहा है यह काम विपक्षी नेताओं की और से तो किया ही जा रहा वामपंथी रुजहान वाले बुद्ध जीवियों और फिल्म जगत के लोगों की और से भी किया जा रहा इस काम में मीडिया के एक हिस्से की भी भुमिका है इसी कारण विरोध के नाम पर और आजकता का खुला प्रदर्शन भी किया जा रहा है और उसे बेशर्मी के साथ सही भी ठहराया जा रहा है उनमाद भरे उपद्रव का सिलसिला भी इसी लिए कायम है यह ढोंग की पराकाष्ठा ही है की पागलपन भरी हिंसा में रेलवे की करीब 90 करोण की संपत्ती स्वाहा हो जाने विभिन राजियों में 300 से अधिक पुलिस वालों के लहुलुहान होने और सैकणों वाहन फूंके जाने के बाद भी यह राग अलापा जा रहा है की हम तो सांती के साथ अपना विरोध कर रहे हैं अभी तक करीब 20 लोगों की जान जा चुकी है और फिर भी गांधी अंबेड कर समविधान लोकतंत्र की दुहाई दी जा रही है यह छल छद्म के अलावा और कुछ नहीं हैराने की जब सरकार इस सब के बारे में जान रही थी की लोगों को ब्रहमित और भैभीत किया जा रहा है तब फिर उसकी और से आम लोगों तक पहुंचने का काम समय रहते क्यों नहीं किया गया अगर डिक्टीसन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसे डिक्टीसन ठेली पाने के लिए चैनल को सब्स्राइब जरूर करने